नमस्कार, मैं हूं संजीव कुमार और आप देख रहे हैं Web Samachar. पूरे bihar में पंचायत चुनाव हुए करीब करीब एक साल का वक्त गुजर चुका है। विगत एक वर्षों में जो वर्तमान के मुखिया हैं, इनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम किया गया है, साथ साथ मनरेगा में क्या स्थिति है, सुरक्षा को लेकर और अधिकारों को लेकर तमाम मुद्दों पे बात करेंगे। तो अभी हम लोग आए हुए हैं gaya जिला gaya जिला में dobhi prakhand पड़ता है और पंचायत के नाम है नावाडीह, और यहाँ के जो वर्तमान मुखिया हैं गिरजा देवी हैं। हालांकि जनता ने जब उनको पाँच वर्षों के लिए मौका दिया है तो निश्चित तौर से क्षेत्र में रहेंगे, लोगों से रूबरू होंगे और दुख रुख दुख सुख में शामिल होंगे। डेवलपमेंट को लेकर, विकास को लेकर कैसा काम चल रहा है, हर काम को बारीकी से देखना मुखिया जी का काम है। तो अभी हमसे जुड़ रहे हैं उनके प्रतिनिधि हैं lalan kumar manjhi जी हैं। तो इनसे जानते हैं कि आपके जो मुखिया जी हैं डेवलपमेंट को लेकर, विकास को लेकर कैसे मदद करते हैं, तमाम मुद्दों पे बातचीत करेंगे। पहले तो lalan kumar manjhi जी आपको Web Samachar में बहुत बहुत स्वागत करते हैं।
Thank you.
अच्छा, ये बताइए कि जब आपके जो मुखिया जी हैं गिरजा देवी, जब वो शपथ लिए, शपथ लेने के बाद अगर बात करें डेवलपमेंट की, तो पहला हस्ताक्षर किस कार्य योजना को लेकर के किया गया सरकारी?
नावाडीह पंचायत का देवी मंदिर के पास पहला प्रांगण में पहला काम किया गया।
हम्म। अच्छा, बताइए कि प्रधानमंत्री आवास योजना के द्वारा करीब करीब कितने लोगों को आवास मिला?
दो सौ अट्ठासी वो लाभ मिला है।
दो सौ अट्ठासी लोगों को लाभ मिला है।
जी सर।
अच्छा, पंद्रहवीं से सिस्टम से क्या कुछ काम हो रहा है अभी?
हाँ हो रहा है सर, हुआ रोड नली गली मनरेगा से भी हो रहा है काम, अच्छा खासा चल रहा है।
अच्छा अच्छा, बताइए, bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar कहते हैं कि हर पंचायत में पंचायत सरकार भवन होना चाहिए, क्या आपके पंचायत में है या क्या स्थिति है?
जी है। जर जर्जर स्थिति है, मतलब दो हज़ार दस में बना हुआ है।
आपके बना हुआ है? अच्छा, तो आ, जो पंचायती जो काम वगैरह जो होता है, क्या वहीं से हो रहा है या कहीं दूसरे जगह से?
अभी नहीं, अभी तो वहीं से वहीं से होता है।
वहीं से होता है।
जी।
अच्छा, ये बताइए कि इस पंचायत की सबसे बड़ी समस्या क्या है अभी वर्तमान में?
अभी पेयजल का समस्या है, रोड समस्या, महादलित का जो रास्ता है वहाँ पे क्लियर रास्ता नहीं है,
पेयजल का समस्या है। महादलित टोला में बहुत चापाकल खराब पड़ा है।
हम्म।
चापाकल बहुत ऐसा है कि ख़राब पड़ा हुआ है।
हाहाकार मचता है वैसा।
अच्छा, मनरेगा की क्या स्थिति है? मनरेगा में देख रहे हैं कि पूरे bihar के मुखिया लोग इससे अच्छे खासे नाराज़ हैं।
हम भी नाराज़ हैं।
उसमें सब <laughs> जनता नाराज़ है मनरेगा में।
मतलब मुखिया जी थी
जी सिस्टम बहुत चेंज कर दिया गया है और पैसा भी समय पर नहीं निकलता है।
बहुत सिस्टम चेंज हो गया है। पैसा समय पर नहीं आता।
इसके वजह से।
जी सर।
अच्छा, ये बताइए कि सुरक्षा को लेकर पूर्व पंचायती राज मंत्री ने कहा था कि प्रत्येक मुखिया को आत्मसुरक्षा को लेकर के लाइसेंस दिया जाएगा, क्या आपने आवेदन किया था?
जी सर, बोल रहे हैं, सरकार सिर्फ़ बोल देते हैं अपना जो भी लाभ के लिए जो कुछ भी, लेकिन करते नहीं हैं।
हम्म। करते नहीं हैं।
आज मुखिया मरा रहा है, यहाँ विधायक मरा रहा है, एमपी मरा रहा है, जो भी।
हम्म।
आज हम लोग पंचायती वाले को जो मुखिया को ज़्यादा दिक्कत होता है,
देले रहते
हम्म।
गाली गुत्ता लन फन जाने पाओ, हम लोग को एक भी नहीं मिलता गार्ड वगैरह सुरक्षा नहीं मिलता।
हम्म। नहीं मिलता है। अच्छा ये बताइए कि आ, आ, जब पूर्व पंचायती राज मंत्री ने कहा था इन इन इन्हीं तमाम मुद्दों को लेकर के 16 मार्च को bihar के जितने भी मुखिया हैं, मुखिया या मुखिया प्रतिनिधि हैं, सब लोग गांधी मतलब पटना जुड़े थे और तमाम मुद्दों को लेकर के राजभवन मार्च भी किए थे। तो अधिकारों को लेकर भी कि जिस तरह से अधिकार में कटौती किया जा रहा है, चाहे अब अभी मान लीजिए कि अभी आप लोग को स्ट्रीट लाइट लगाना है, लेकिन आपके केवल सहमति चाहिए, आपका पैसा लगेगा, लेकिन कहाँ पे लगाना है यह मुखिया का अधिकार नहीं है।
सबको निर्णय नहीं किया गया है।
इसके अलावा उनतीस निगम है, उनतीस निगम में कई ऐसे अधिकार हैं जो कटौती किया जा रहा है। तो अब ये बताइए कि संविधान को लेकर जिस तरह से संविधान बना है, कानून बना है, तो अधिकारों में कटौती क्यों? एमपी एमएलए को हर तरह का सुविधा मिलता है और आप लोगों को केवल मानदेय भी संतोषजनक भी समय पर नहीं, तो उनका भी कार्यकाल पाँच साल का, आपका भी कार्यकाल पाँच साल का, तो क्या पेंशन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
एकदम होना चाहिए पेंशन सर,
तो अगर पेंशन नहीं मिलता है तो जिस तरह से सोलह तारीख को हुआ, क्या दोबारा से इस पर आप लोग कुछ कार्यक्रम करेंगे?
धरना प्रदर्शन करेंगे।
एकदम हम लोग धरना प्रदर्शन करेंगे,
धरना प्रदर्शन करेंगे जारी रहेगा।
सरकार के विरुद्ध लड़ाई
सरकार का विरोध हम लोग बातें करेंगे, लड़ाई लड़ेंगे,
लड़ेंगे।
हम्म।
हम लोग को भी मांग पूरा होना चाहिए, सुरक्षा
हम लोग का ऊपर
मांग पूरा होना सुरक्षा
चाहिए।
हम लोग का
चाहिए।
जी।
ऊपर नेता जो है मुखिया संघ का अध्यक्ष वो उसके नेतृत्व में
हम्म। जी।
जो हम लोग को मुखिया संघ का
मुखिया संघ के अध्यक्ष हैं।
हाँ, उनके निर्देश का हम लोग पालन करेंगे और लड़ाई लड़ेंगे।
अध्यक्ष जो है उसका नेतृत्व का पालन करेंगे, लड़ाई लड़ेंगे।
अच्छा बताइए कि चलिए एक साल में तो जो आपने डेवलपमेंट किया, चार वर्ष का काम बाकी है, क्या कुछ आपने सोच रखा है इस पंचायत के डेवलपमेंट के लिए? क्योंकि जनता के पास आप गए होंगे तो मैनिफेस्टो तो होगा।
ये जो महादलित टोला अधिकतर है जहाँ पे रोड नली गली और पेयजल ये सबको दिक्कत है,
सब घाट
हम्म।
ये हम तो चाहते हैं कि पूरा हो जाए, हमारा यही सोच है।
नदी का घाट वगैरह
नदी का घाट वगैरह जो भी है,
हम्म।
मंदिर
छठ घाट, पुल उल, मंदिर वगैरह।
अच्छा, लोहिया स्वच्छता अभियान को लेकर क्या चल रहा है आपके पंचायत में?
दो को बना
ये एक ठो बना है दो
एगो बना है दोनों बार
हम्म।
नंबर वार्ड में और उसका भी पैसा अभी तक पूर्ण रूप से नहीं मिला।
पैसा सही से नहीं मिल पा रहा है।
नहीं, लोहिया स्वच्छता अभियान को लेकर के कि प्रत्येक घर में डस्टबिन वितरण करना है और कचरा उठाव करना है,
वो अभी वो अभी नहीं
वो अभी नहीं, हम लोग
अभी आपके पंचायत में नहीं
मेरा
पंचायत में
हुआ है।
पंचायत
नहीं हुआ अभी स्टार्ट।
अच्छा, अब इस मुद्दे से हट के बात करते हैं कि पूरे bihar में जातिगत जनगणना हो रहा है, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
एकदम होना चाहिए, बिल्कुल सर।
जाति जनगणना और जाति के अनुसार जनसंख्या के अनुसार भागीदारी मिलना चाहिए।
भागीदारी भागीदारी भी होना चाहिए।
भागीदारी भी मिलना चाहिए।
जी सर।
तो आपने सुना कि जिस तरह से मुखिया जी के प्रतिनिधि हैं, इनका कहना है कि जातिगत जो जनगणना हो रहा है सही हो रहा है। जिसकी जिस जिसकी जितनी जाति होगी, जिसकी जिसकी मतलब जितना जनसंख्या होगा उतनी भागीदारी होगी। तो निश्चित तौर से जो जातिगत जनगणना हो रहा है सही हो रहा है और होना भी चाहिए। इसके अलावा सुरक्षा को लेकर कि जब पूर्व पंचायती राज मंत्री ने जब बोला था कि सबको आत्मसुरक्षा को लेकर लाइसेंस दिया जाएगा, तो अब तक क्यों नहीं मिला? कई मुखियाओं की हत्याएं हो चुकी है। इसके साथ साथ पेंशन को लेकर, सुरक्षा को लेकर के साथ आपने कहा ही पेंशन भी होना चाहिए, मानदेय भी होना चाहिए और पेट्रोल खर्च भी मिलना चाहिए। जिस तरह से एमपी एमएलए को जो सुविधा मिलता है तो मुखिया को भी मिलना चाहिए, वार्ड पार्षद को भी मिलना चाहिए, साथ साथ मेयर और चेयरमैन को भी मिलना चाहिए। जब कानून एक है, संविधान एक है, फिर अधिकारों में भेदभाव क्यों? बड़े भाई को दे रहे हैं, मझले भाई को दे रहे हैं और छोटे भाई की जब बारी आती है तो कहते हैं कि आप जनसेवक हैं। तो एमपी एमएलए क्या है? क्या वो जनसेवक नहीं है? इसके साथ साथ आ, कई ऐसे योजनाएं हैं जो उनतीस निगम है, मुखिया का जो है अधिकार में आता है उनतीस निगम, लेकिन उनतीस निगम में कई ऐसे अधिकारों को जीविका को दे दिया गया है। आ, कई ऐसे योजना है जो जीविका के दिया गया है, एजेंसी को दिया गया है। और हमारे साथ पूर्व मुखिया भी हैं, उनसे जानते हैं कि आप ये बताइए कि पूर्व में काम करने का तरीका और अभी वर्तमान के काम करने के तरीका में क्या अंतर लग रहा है आपको?
देखिए सर, हम पिछले 2011 वाला में हम लास्ट में समय हुआ था, हम पूर्व उप मुखिया नावाडीह का प्रतिनिधि रह चुका हूँ।
हम्म। हम्म।
मेरी पत्नी 2006 का जो चुनाव हुआ था उसमें काम में पहले पहले स्वतंत्र रूप से काम कर रहे थे, लेकिन अब सरकार का हर चीज़ ढीला रवैया है।
काम में क्या अंतर लग रहा है? पहले स्वतंत्र रूप से काम करते थे। हम्म।
जैसे मनरेगा, उस समय तो मनरेगा नहीं था, मनरेगा जो अब सिस्टम बदल गया है, मनरेगा को उस समय सिर्फ वोचर पर एंट्री कर देने से पैसा सरकार दे देती थी, लेकिन अब है कि बहुत प्रक्रिया है, काम करवाइए, पैसा लगाइए, पैसा आपका जॉब अथी खाता पर निकलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत परेशानी हो रहा है, जिसके कारण से विकास अवरुद्ध होता है।
नहीं, पहले आप डायरेक्ट काम करवाते थे, अब वेंडर के थ्रू काम हो रहा है।
हाँ, वेंडर के थ्रू हो रहा है, वेंडर के पास पैसा जा रहा है तो भी वेंडर समय पर नहीं दे पा रहा है, जिससे परेशानी हो रहा है, जिससे आपका पंचायत में विकास का काम भी अवरुद्ध होता है।
हम्म।
और जो भी पूर्व में जैसे काम अभी नली गली का जो सर हो चुका है, उसका भी सरकार, bihar सरकार और केंद्र सरकार ध्यान नहीं दे करके पैसा पेमेंट नहीं किया जा रहा है।
हम्म।
जैसे बहुत गरीब ऐसे हैं जो पशु शेड लोग बना दिए हैं और सोख्ता बना दिए हैं, कुछ नाली का भी विकास हुआ है, लेकिन पैसा अभी नहीं आ पाया है।
नहीं किया हम्म। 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 हम्म।
और फिर सरकार अभी देखिए दूसरे पचमा पंचायती राज हुआ है, अभी हमारे मुखिया प्रतिनिधि ललन मांझी यहाँ पर सोए हैं, ये इनके रीजन में भी साल भर डेढ़ साल हो गया है।
हम्म। हम्म।
मनरेगा का तनी मनी वही किच्चा कच्चा वर्क है, पक्का वर्क तो ऑर्डर है नहीं, जिसके चलते इनका भी विकास रुक रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर सरकार का बढ़िया मनरेगा का रहता तो हम लोग मनरेगा से भी बहुत चमन कर देते रोड नली गली, लेकिन सिर्फ अभी कच्चा वर्क हो रहा है, यही परेशानी है सर।
हम्म। हम्म। जी।
तो आपने सुना कि जिस तरह से हमारे साथ पूर्व मुखिया भी जुड़े हुए हैं और इनका भी क्या कुछ कहना है कि पहले मुखिया जी स्वयं काम करवाते थे, मुखिया जी और एक सचिव होता था, लेकिन अब जितनी भी योजनाएं हैं हर योजना के एक कर्मचारी हैं और वो अपने स्तर से काम करते हैं। तो निश्चित तौर से जो पहले काम करने में जो जो सुविधा थी, निश्चित तौर से अभी तो समस्याएं हैं, लेकिन हम ये भी कह सकते हैं कि जो पहले काम करने का तरीका था और अब में बहुत अच्छा हो गया है। पहले ये था कि काम हुआ कि नहीं हुआ वो तो यहाँ के जनता ही बता सकते थे, लेकिन अब वर्तमान के जो मुखिया हैं उनको काम करके दिखलाना है, उसके बाद उस योजना से जो भी फंड या पैसा वगैरह आता है उसको रिलीज़ किया जाएगा, चाहे वो वेंडर के थ्रू हो या किसी और के थ्रू हो। तो अब चलते हैं दूसरे क्षेत्र में, वहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं उनसे जानते हैं कि उनके वार्ड पंचायत में क्या कुछ काम हुआ है, डेवलपमेंट को लेकर, विकास को लेकर समस्या क्या है, तमाम मुद्दों पर उनसे बातचीत होगी। आपने वेब समाचार में समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।